Good morning all of you, welcome to my YouTube channel engineers Aadhar. आज हम लोग Isometric projection में हेक्सागोनल पिरामिड का Isometric view और Isometric projection को देखेंगे। इसके पहले का लेक्चर में हमने स्क्वायर पिरामिड और पेंटागोनल पिरामिड को कवर कर लिया था। दो क्वेश्चन, दो वेरिएशन थे उसमें, इसलिए उस वीडियो का लेंथ काफ़ी ज़्यादा हो गया था। इसलिए मैं क्या करूँगा, हर एक वीडियो में एक ही टाइप का क्वेश्चन को करवाऊँगा और उसमें जितने वेरिएशन पॉसिबल होंगे वो करवा दूँगा, जिससे वीडियो का लेंथ थोड़ा कम होगा, आपको देखने में भी आसानी होगी। तो एक क्वेश्चन एक वीडियो में एक से दो क्वेश्चन कराकर आगे फिर नेक्स्ट वीडियो में डालूंगा। तो देखते हैं आज कितना पॉसिबल हो सकता है। कोशिश रहेगा हेक्सागोनल पिरामिड हमारा कंप्लीट हो जाए और उसके बाद अगर टाइम मिला तो फिर उसका सेकंड पार्ट जो हमारा कोन का मैं बताया था, कोन को इंक्लूड करूँगा उसमें, तो उसको सेकंड वीडियो में डाल दूँगा। शुरू करते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन आज का। क्वेश्चन नंबर 13 है हमारा सॉलिड का, जो Isometric projection हम लोग पढ़ रहे हैं सॉलिड का, उसका क्वेश्चन नंबर 13 है। Draw the isometric view of a hexagonal pyramid having base edge 30 mm and height 55 mm when axis is vertical. तो यहाँ पर देखेंगे Isometric view बोल रहा है, isometric, draw the isometric view. तो व्यू मतलब हम लोग को एक्चुअल लेंथ के साथ बनाना है, ये तो क्लियर है। उसके बाद हेक्सागोनल पिरामिड है, हेक्सागोनल पिरामिड। उसके बाद देखते हैं 30 mm साइड और हाइट 55 mm है when axis is vertical है। एक्सिस हमारा वर्टिकल बोल रहा है, तो बहुत बार हम लोग क्वेश्चन देख चुके हैं, वर्टिकल है इसका मतलब जो बेस होगा वो हमारा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में हो जाएगा और जो बेस होगा वो हमारा हेक्सागोन के शेप में है, तो हेक्सागोन जो बनेगा वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन में हम लोगों को बनने वाला है। तो हमें समझ में आ गया है यहाँ पर एक्सिस जब भी वर्टिकल बोलता है तो बेस हमारा हॉरिजॉन्टल हो जाता है और हॉरिजॉन्टल पोजीशन में बेस हमने बनाना होता है। बेस हम लोग हॉरिजॉन्टल में बनाएंगे तो कैसे बनता है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेते हैं, लेफ्ट साइड से 30 डिग्री फिर राइट साइड से 30 डिग्री हम लोग लेकर जो हेक्सागोन है उसको पहले हम लोग एक साइड में फिगर बनाकर उसको रोम्बस में उसको हम लोग एक रेक्टेंगुलर बॉक्स में कन्वर्ट कर देते हैं। उस रेक्टेंगुलर बॉक्स को फिर Isometric view या आइसोमेट्रिक पोजीशन में हम लोग लेफ्ट साइड से 30 डिग्री राइट साइड से 30 डिग्री लेकर फिर हम लोग उसको रोम्बस में कन्वर्ट करते हैं, फिर अंदर में हेक्सागोन बनाते हैं। तो ये सब सारा डिस्कशन ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो में कर दिया गया है, इसलिए आपको डायरेक्टली मैं स्टार्ट करता हूँ बनाना। हेक्सागोनल पिरामिड है, तो सबसे पहले Isometric view बोल रहा है, तो गिवन डायमेंशन का जो हमारा 30 mm बेस एज है और 55 mm इसका हाइट है, तो हम लोग 30 mm बेस एज का हेक्सागोन एक साइड में बना लेंगे पहले और उस हेक्सागोन को हम लोग रेक्टेंगुलर बॉक्स में जैसे कन्वर्ट करते थे वैसे कर लेंगे, क्योंकि हेक्सागोन जो शेप है उस शेप का हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। हेक्सागोन शेप रहता है तो क्या करते हैं, हेक्सागोन शेप रहता है तो पहले साइड में एक हेक्सागोन बना लेते हैं गिवन डायमेंशन का, उसको फिर हम लोग एक रेक्टेंगुलर बॉक्स में कन्वर्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर भी वही हम लोग को करने वाले हैं। हमारा साइड 30 है और हाइट 55 है। क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं बनाना। तो साइड में एक हेक्सागोन हम लोग बना लेते हैं, वर्टिकल एज के साथ भी बना सकते हैं। यहाँ पर वर्टिकल से स्टार्ट कर देते हैं।
हेक्सागोन का साइड जो होता है, तो साइड के बीच एंगल जो होता है 120 डिग्री होता है, ये आपको पता है। अब इसका नेमिंग कर लेते हैं यहाँ पर 1 2 3 4 5 6। इसको रेक्टेंगुलर बॉक्स में कन्वर्ट कर लेते हैं। 1 2 लाइन को क्या करते हैं, एक्सटेंड कर देते हैं डाउनवर्ड, और 1 2 लाइन को एक्सटेंड कर देते हैं अपवर्ड। उसी तरह से 6 पॉइंट को राइटवर्ड और लेफ्टवर्ड दोनों साइड एक्सटेंड कर दिए। फिर 5 4 लाइन को 5 को ऊपर लेके चले गए अपवर्ड और 4 को नीचे डाउनवर्ड लेके आ गए। 3 वाले से भी एक लाइन क्रॉस करेगा जो लेफ्टवर्ड और राइटवर्ड होगा। इस तरह से ये हमारा रेक्टेंगुलर बॉक्स में कन्वर्ट हो गया है। ये हमारा ए हो गया, ये हमारा बी हो गया, ये हमारा सी और ये हमारा डी हो गया। ये हमारा रेक्टेंगुलर बॉक्स में कन्वर्ट हो गया, जिसका नेमिंग हमने कर लिया ABCD। अब चूँकि हमारा एक्सिस वर्टिकल है तो जो रेक्टेंगुलर जो हमारा हेक्सागोन शेप है वो हमारा हॉरिजॉन्टल पोजीशन में आ जाएगा। जो बेस है उसका पिरामिड का, हेक्सागोनल पिरामिड का जो बेस है, एक्सिस वर्टिकल होने की वजह से उसका बेस जो होगा वो हॉरिजॉन्टल हो जाएगा। तो जब भी बेस हॉरिजॉन्टल होता है तो हम लोग उसको कंसीडर करते हैं कि वो हमारा हॉरिजॉन्टल पोजीशन में है। और हॉरिजॉन्टल पोजीशन में हेक्सागोन का कैसे हम लोग बनाते हैं वो पहले भी पढ़े हैं। एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेते हैं, तो जल्दी से स्टार्ट कर देते हैं बनाना। हॉरिजॉन्टल लाइन लिया हमने और बेस हमारा हॉरिजॉन्टल पोजीशन में हो गया, तो एक पॉइंट यहाँ पर लेंगे, लेफ्ट साइड राइट साइड में 30 डिग्री लेंगे और लेफ्ट साइड में भी 30 डिग्री लेंगे। और इस पॉइंट का नेमिंग हम लोग रोम्बस को इसमें हम लोग जो यहाँ पर रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाया है फर्स्ट फिगर में, उसको हम लोग यहाँ पर फिक्स करते हैं। तो ए यहाँ हो गया। ए बी लाइन का जो फर्स्ट फिगर में देखेंगे, ए बी लाइन का जो लेंथ होगा वो हमारा यहाँ पर ए बी यहाँ पर कट हो जाएगा, ए बी हो गया। उसी तरह से लेफ्ट साइड में ए डी है तो ए डी का देख लेते हैं, ए डी मान लेते हैं यहाँ पर डी आ रहा है तो ये हमारा ए डी लाइन हो गया। ए बी और ए डी हमारा यहाँ पर फिक्स हो गया है। अब क्या करना है, हम लोगों को सी पॉइंट निकालना है। सी पॉइंट निकालने के लिए क्या करना होगा, ए बी लाइन के पैरेलल डी पॉइंट से जैसे हम लोग अब तक करते आए हैं एक लाइन ड्रॉ होगा। ए बी लाइन के पैरेलल डी पॉइंट से एक लाइन ड्रॉ होगा। उसी तरह से डी ए लाइन के पैरेलल बी पॉइंट से एक लाइन ड्रॉ होगा। यही हमारा हो गया। जो एक्स्ट्रा लाइन आया है उसको आप रब कर दो। ये हमारा पॉइंट आ गया सी। हमारा रोम्बस में कन्वर्ट हो गया है। ABCD जो था रेक्टेंगुलर बॉक्स वो हमारा रोम्बस में कन्वर्ट हो गया है। अब जो जो पॉइंट फर्स्ट फिगर में है 1 2 3 4 5 जो हेक्सागोन का पॉइंट है फर्स्ट फिगर में, ए बी लाइन पर 3 है तो ए बी लाइन पर हमने 3 मार्क कर लेना है। कंपास में ए 3 लाइन का डिस्टेंस लेंगे ए बी लाइन पर, और यहाँ पर सेकंड फिगर में ए बी 3 यहाँ पर मार्क कर लेंगे, 3 यहाँ पर कट कर लेंगे, ये हमारा 3 हो गया। उसी तरह से ए डी लाइन पर 1 और 2 है तो कंपास में डी से 1 का लेंथ लेंगे और सेकंड फिगर में मार्क कर लेंगे, ये हमारा 1 हो जाएगा। उसी तरह से ए से 2 का लेंथ लेंगे और यहाँ पर कट कर लेंगे, ये हमारा 2 हो जाएगा। सिमिलरली 4 यहाँ पर हो जाएगा, 5 यहाँ पर हो जाएगा। जैसे हम लोग अब तक करते आए हैं प्रोसेस, आपको सारा प्रोसेस पता है। कोई हेक्सागोन है तो हेक्सागोन को कैसे हम लोग कट करते हैं, फर्स्ट फिगर से हम लोग डायमेंशन लेते जाते हैं कंपास में और सेकंड फिगर में उसी लाइन पर, जैसे CB line पर यहाँ BC line पर 4 और 5 है तो B से 4 का डिस्टेंस कंपास में लेंगे और सेकंड वाले फिगर में हम लोग आइसोमेट्रिक वाले फिगर में B से 4 मार्क कर लेंगे। उसी तरह से C से 5 का डिस्टेंस कंपास में लेंगे और C से 5 यहाँ कट कर लेंगे। उसी तरह से DC line जो हमारा फर्स्ट फिगर में यहाँ DC है, DC line 6, DC line पर हमारा 6 है तो C से 6 यहाँ पर कट कर लेंगे, ये हमारा 6 हो जाएगा यहाँ पर। अब इनको मिला लेना है, 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, 5 से 6, 6 से 1, ये हमारा हेक्सागोन बन गया। यहाँ पर आप प्रॉपर डायमेंशन के साथ बनाओगे तो वो थोड़ा सा बड़ा दिखेगा, यहाँ पर थोड़ा मेरा थोड़ा छोटा हो गया है। ये हमारा हेक्सागोन बन गया है। अब यहाँ पर सेंटर निकालना है, एक्स्ट्रा लाइन को यहाँ पर रब कर देते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, उसको फिर मिला लेंगे। यहाँ पर हमारा 1 है, ये हमारा हो गया। अब यहाँ पर हम लोगों को जैसे स्क्वायर के केस में, पेंटागोन के केस में हम लोग को सेंटर निकालना पड़ा था क्योंकि यहाँ पर पिरामिड है, पिरामिड का एक्सिस होता है, एक्सिस के जस्ट ऊपर में हमारा वहाँ पर एक एपेक्स होता है। तो सेंटर जहाँ पर भी हमारा सॉलिड का सेंटर होता है, जहाँ पर भी हम लोगों ने सॉलिड का सेंटर निकालना होता है, उसी के जस्ट ऊपर में जो एक्सिस का गिवन हाइट है यहाँ पर 55 दिया है, तो वहाँ पर हमारा एपेक्स होता है। तो यहाँ पर इस केस में हम लोग सेंटर निकालना है तो डायरेक्टली हम लोग अगर डायगोनल को मिला देंगे, इसका जो हमारा रेक्टेंगुलर बॉक्स था उसका अगर डायगोनल को मिला लेंगे, या फिर जो रोम्बस हमने बनाया उसका अगर डायगोनल को मिला लेंगे तो यहाँ पर डायरेक्टली हम सेंटर निकाल सकते हैं। जैसे हम लोग पिछले क्लास में किए, पिछले केस में पेंटागोन के केस में किए, तो यहाँ पर वैसे करने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर 5 एजेस थे तो वहाँ पर हम लोगों को सेंटर निकालना पड़ता था। यहाँ पर डायरेक्टली हम अगर ए से सी पॉइंट को मिला देंगे और डी से बी पॉइंट को मिला देंगे तो जहाँ पर वो दोनों कट होगा वहाँ पर हमारा सेंटर आ जाता है। तो देखेंगे यहाँ पर डी से बी को मिला देते हैं, डी से बी हमारा मिल गया, और सी से ए को मिला देते हैं, सी से ए मिल गया। जहाँ पर ये मिला वही हमारा हो गया सेंटर। इस सेंटर को थोड़ा सा डार्क कर देते हैं। सेंटर को मैंने ब्लैक पॉइंट से मार्क कर दिया, वहाँ पर हमारा सेंटर है। हेक्सागोन का सेंटर हमारा निकल गया है। अब इसी सेंटर को 55 हाइट दिया हुआ है, 55 हाइट ऊपर लेके चले जाएंगे और चूँकि यहाँ पर बेस हमारा हॉरिजॉन्टल पोजीशन में आ गया तो जो एक्सेस बनेगा वो हमारा जस्ट बेस के वर्टिकल हो जाएगा, मतलब HP के 90 डिग्री पर हो जाएगा। तो यहाँ पर HP से 90 डिग्री पर स्केल रखेंगे और ऊपर की तरफ 55, इस पॉइंट ब्लैक पॉइंट से ऊपर की तरफ हम लोग 55 कट कर लेंगे।
55 मार्क कर लेंगे, जहाँ पर भी 55 आ रहा है वो देख लेते हैं। मानते हैं हमारा यहाँ पर 55 आ गया है, ये हमारा पॉइंट ओ हो गया है। इसको बाद में डार्क कर लेंगे, फिलहाल अभी हम लोग लाइट पेंसिल से यूज़ कर रहे हैं। तो एक्सिस का 55 हम लोग मार्क कर लिए। अब जहाँ पर भी ओ आया है उस ओ को हम लोग सब पॉइंट से मिला देंगे। 1 2 3 4 5 6 हेक्सागोन के हर एक पॉइंट से हम लोग को मिला देना है। हर एक पॉइंट से मिलाएंगे। 6 से ओ को मिला देते हैं, 6 से ओ को स्ट्रेट लाइन से मिला देना है आपको। 1 से ओ को मिला देंगे, 2 हमारा यहाँ पर है, 2 से ओ को मिला देंगे, 3 यहाँ पर है, 3 से ओ को मिला देना है, 4 से ओ को मिला देना है और 5 से ओ को मिला देना है। अब यहाँ पे देखना है कौन सा हमारा डार्क होगा और कौन सा लाइट होगा। जो हमारा सॉलिड का आगे का पोर्शन है, जो आगे का एजेस है, आगे का फेसेस है, वो हमारा डार्क होने वाला है, वो हमने डार्क करना है। और जो बैक साइड का है वो हमने लाइट छोड़ देना है, या फिर उसको आप डैश डैश से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो देखते हैं कौन सा डार्क होने वाला है। सबसे पहले बेस का आगे का पोर्शन देख लेते हैं। बेस का आगे का पोर्शन जो है हमारा 1 से 2, 2 से 3 और 3 से 4, ये जो हाफ आगे का है वो हमें दिख रहा है, वो हमें दिखेगा, तो उसको पहले डार्क कर लेते हैं। 1 से 2 वो अपने साइड है, 2 से 3 वो भी अपने साइड है, और 3 से 4 ये भी आगे का पोर्शन है। 3 एजेस जो आगे में 3 एजेस है वो हमने दिखने वाला है, और 3 एजेस जो बैक का है वो हम लोग को डिसाइड करना है वो दिखेगा कि नहीं दिखेगा। पहले हम लोग ऊपर का बना लेते हैं, उसके बाद देखेंगे अगर वो पीछे रह जा रहा है तो हमें नहीं दिखने वाला है। अब देखेंगे एपेक्स ओ से जो पॉइंट नीचे का मिला हुआ है वो कौन कौन सा पॉइंट आगे है। तो देखेंगे यहाँ पर 1 से ओ जो है वो हमारा फ्रंट में नज़र आ रहा है, 2 से ओ भी आगे में नज़र आ रहा है, 3 से ओ भी आगे में नज़र आ रहा है, और 4 से ओ भी, तो यहाँ पर है 4, 4 से ओ भी देखेंगे तो वो हमारा आगे में ही नज़र आ रहा है। उसके बाद में जो पॉइंट नज़र आ रहा है 5 से ओ, 6 से ओ, इन सब लाइन से पीछे हो जाएगा। देखते हैं, पहले बाहर वाले को मिला लेते हैं। सबसे पहले बाहर कौन सा है, 4 पॉइंट हमारा सबसे बाहर है और इधर हमारा 1 पॉइंट सबसे बाहर है। तो ओ से 4 को मिला लेते हैं पहले, थोड़ा सा बाहर जा रहा है, इसको फिर से कर लेते हैं एक बार। ये एग्जैक्ट है, पीछे वाला जो पहले मैंने बनाया था लाइट कलर से वो थोड़ा सा बाहर जा रहा था, उसको रब कर देते हैं यहाँ पर, वो थोड़ा सा बाहर हो गया था, उसमें एरर आ रहा था, वो रब हो गया। इसको फिर से डार्क कर लेते हैं जहाँ जहाँ लाइट हो गया है। ये हमारा 4 था, यहाँ पर 4, यहाँ पर ये भी रब हो गया, तो ये हमारा 4 है, 4 बाहर का था। अब इधर देख लेते हैं कौन सा लाइन बाहर है, तो ये वाला लाइन हमें नज़र आ रहा है कि ये लाइन बाहर है। तो ये लाइन कौन सा है, ओ से 1 पॉइंट ये है, तो ओ से 1 को मिला लेते हैं। ओ से 1 हमारा मिल गया।
अब बाहर का हमारा कंप्लीट हो गया। अब इन दोनों के अंदर में जो अपने साइड है वो देख लेते हैं पहले कौन सा है। तो अपने साइड हम लोगों को नज़र आ रहा है 1 और 4 के बीच में जो है 2 और 3 जो लाइन है, 3 2 और 3 पॉइंट जो है, जो 2 से O मिला है 3 से O मिला है, वो हमारे इन दोनों के बीच में है और वो आगे साइड है, वो हमारे साइड है। तो 2 से O को मिला लेते हैं। फिर से यहाँ थोड़ा एरर आ गया है, इसको फिर से कर लेते हैं एक बार, ठीक है। इस तरह से 3 से O को मिला लेते हैं। ये हमारा जो हो गया, ये हमारा Isometric view बन गया है हेक्सागोन का। यहाँ पर जो आगे का पोर्शन है वो हमें दिखेगा और जो पीछे का पोर्शन है 6 से O और 5 से वो हमें नहीं दिखने वाला है। अगर आप उसको डैश डॉट डैश डॉट से दिखाना चाहें तो आप दिखा सकते हैं, सॉरी डैश डैश से दिखाना चाहें तो आप दिखा सकते हैं। एक्सिस लाइन को हम डैश डॉट डैश डॉट से दिखा सकते हैं। यहाँ पर एक्सिस लाइन है, ये हमारा ये हो गया axis dash dot dash dot dash dot dash dot, ये एक्सिस लाइन हो गया। उसके बाद बैक साइड को अगर आप डैश डैश से दिखाना चाहें तो आप नीचे वाले बेस को जो बचा हुआ है 1 से 6, 6 से 5, 5 से 4, आप उसको डैश लाइन से दिखा सकते हो। और 6 से O जो है उसको भी डैश लाइन से दिखा सकते हो, अगर आप दिखाना चाहो तो दिखा सकते हो, अदरवाइज़ आप बेटर अपीयरेंस के लिए आप उसको इरेज भी कर सकते हो या लाइट पेंसिल से छोड़ भी सकते हो। अब यहाँ पर देखते हैं हमारा डायमेंशनिंग बचा हुआ है, डायमेंशनिंग देख लेंगे। जो एज हमारा रखा हुआ है इस पर रोम्बस पर या आइसोमेट्रिक एक्सिस के पैरेलल है वो हमारा हो जाएगा। डायमेंशनिंग के लिए उसी को यूज़ करते हैं। तो 1 से 2 यहाँ देख लेंगे, ये हमारा इसी के पैरेलल है, 1 से 2, इसको डायमेंशनिंग कर लेंगे। इसका डायमेंशन 30 है, 30 कर लिए। उसके बाद एक्सिस देखेंगे, एक्सिस हमारा यहाँ से आया है, इस BD line पर ही था एक्सिस का फर्स्ट पॉइंट और ऊपर में O है, तो यहाँ पर हम लोगों को एक्सिस कर लेना है। एक्सिस 55 है तो 55 यहाँ पर लिख लेना है। आपको प्रॉपर स्केल लेकर करना है, मैं फ्री हैंड बना रहा हूँ तो थोड़ा सा मेरा यहाँ पर एरर आ रहा है, लेकिन आपको प्रॉपर स्केल से बनाना है। यही हमारा हो गया isometric view of hexagonal pyramid when axis is vertical. आपको यहाँ दिख रहा होगा एक्सिस वर्टिकल है, एक्सिस वर्टिकल है तो बेस हमारा हॉरिजॉन्टल पोजीशन में हो जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब हमारा इसका एक्सिस हॉरिजॉन्टल पोजीशन में हो जाएगा तब हमने कैसे बनाना है वो देख लेते हैं। वैसे बहुत क्वेश्चन, दो क्वेश्चन ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं, प्रिज्म में भी हमने देखा था, अब पिरामिड में भी दो क्वेश्चन हमने देख लिया है, लेकिन फिर भी एक हेक्सागोन का क्वेश्चन लास्ट बचा हुआ है, उसको कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद फिर हमारा पिरामिड का केस खत्म हो जाएगा। इस क्वेश्चन में बोल रहा है draw the isometric view of a hexagonal pyramid having base edge 30 mm and height 55 mm when axis is horizontal. बोल रहा एक्सिस हॉरिजॉन्टल है तो हम लोग को हेक्सागोनल पिरामिड बनाना है। Isometric view बोला है तो व्यू हम लोग एक्चुअल डायमेंशन के साथ ही बनाएंगे। Isometric projection अगर बोलता है आपको तो आप लोगों को कैलकुलेट कर लेना होगा आइसोमेट्रिक उसका लेंथ। आइसो स्केल बना लीजिएगा, आइसो स्केल बनाने के बाद वहाँ से लेंथ निकाल लेना है।
तो वो ऑलरेडी आपको बता दिया गया है आइसो स्केल कैसे बनाना है। आइसो स्केल यहाँ पर मैक्सिमम 55 mm तक हमको लेना है, तो आइसो स्केल आप 60 तक लेकर, 60 mm तक लेकर, जैसे आप बनाते थे आइसो स्केल, हॉरिजॉन्टल लाइन, फिर 30 डिग्री, फिर 45 डिग्री, उसके बाद यहाँ 10 सेंटीमीटर, 10 mm, 20 mm, 30, 40, 50, 60 तक रोक देना है। उसके बाद 55 पर यहाँ डाउन कर लेना है और 30 पर यहाँ डाउन कर लेना है। यही हमारा लेंथ आ जाएगा आइसो, यही हमारा लेंथ आ जाएगा आइसो 55, आइसो 35, आइसो 30। इसी अगर 10 मार्क्स का क्वेश्चन होगा, जाहिर सी बात है सॉलिड का क्वेश्चन है तो 10 मार्क्स का होगा ही, तो आपको आइसो स्केल बना लेना है और वहाँ से हम लोगों का आइसो लेंथ लेना है, जिससे आपके मार्क्स कट होने के चांसेस बहुत कम होंगे। क्योंकि बहुत सारे एग्जामिनर होते हैं जो अगर 10 मार्क्स का क्वेश्चन है तो उन्हें प्रॉपर वे में सॉल्व किया हुआ होना चाहिए। कुछ एग्जामिनर होते हैं जो इवेल्युएटर होते हैं, वो जो क्या करते हैं वो देखते नहीं है, वो बस देखें 10 मार्क्स का क्वेश्चन है, सही से सॉल्व है तो वो मार्क्स दे देते हैं। लेकिन कुछ होते हैं जो प्रॉपर वे में सोचते हैं कि अगर 10 मार्क्स का क्वेश्चन है और Isometric projection बोल रहा है तो आइसो स्केल यहाँ पर बनना कंपलसरी है। इसलिए आप अपने तरफ से कोई गलती ना करें, अगर Isometric projection बोला है तो आइसो स्केल ज़रूर बनाइएगा। फिलहाल इस क्वेश्चन में Isometric view बोला है, यहाँ पर बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हमने क्या करना होगा, एक्सिस यहाँ पर हॉरिजॉन्टल है, एक्सिस हॉरिजॉन्टल है तो एक्सिस जब भी हॉरिजॉन्टल होता है, बहुत बार बता दिया गया है, जो इसका बेस होगा, जो हेक्सागोन का शेप में होगा, वो हमारा वर्टिकल पोजीशन में हो जाएगा। जब भी एक्सिस का एक्सिस हॉरिजॉन्टल होता है तो बेस हमारा वर्टिकल पोजीशन में होता है, और बेस हमारा यहाँ पर हेक्सागोनल शेप का है तो हेक्सागोन हमारा वर्टिकल पोजीशन में हो जाएगा। और जब भी बेस और या कोई शेप हेक्सागोन वर्टिकल शेप में होता है, वर्टिकल पोजीशन में हो जाता है, तब हमने क्या करना होता है, एक राइट साइड में 30 डिग्री लेकर और लेफ्ट साइड से 90 डिग्री लेकर हॉरिजॉन्टल से हम लोग वहाँ पर वर्टिकल पोजीशन को कंप्लीट करते हैं। आप लेफ्ट साइड में भी लेकर बना सकते हैं और या राइट साइड में भी लेकर बना सकते हैं, आप उसके लिए फ्री हैं। बस ध्यान देना है, हमने ध्यान देना है कि अगर आप बेस को इधर रोम्बस लेकर बनाए हो तो जो एक्सिस एक्सटेंड होगा वो एक्सिस इस साइड 30 डिग्री पर एक्सटेंड होगा, वो आपको ध्यान देना है। अगर हम लोग एक बार राइट साइड का प्लेन यूज़ कर चुके हैं तो अब हम लोग जो आइसोमेट्रिक प्लेन यूज़ करेंगे वो हम लोग लेफ्ट साइड का यूज़ करने वाले हैं। और अगर लेफ्ट साइड का यूज़ कर चुके हैं, अगर मान लीजिए हमने बेस ऐसा बना लिया है, ऐसे बेस ऑलरेडी हम लोग बना चुके हैं, यहाँ पर हमने रोम्बस बना लिया है या फिर यहाँ पर हेक्सागोन या पेंटागोन जो भी बना लिया है, और अगर एक्सिस को एक्सटेंड करना है तो एक्सिस को इधर हम लोग एक्सटेंड ना करेंगे, एक्सिस को हम लोग राइट साइड एक्सटेंड करते हैं। अगर लेफ्ट साइड का प्लेन हमने आइसोमेट्रिक प्लेन ऑलरेडी यूज़ कर लिया है तब हम लोग राइट साइड का आइसोमेट्रिक प्लेन को यूज़ करते हैं। ये हमारा राइट साइड का प्लेन है, ये हमारा लेफ्ट साइड का प्लेन है, ऊपर में हॉरिजॉन्टल प्लेन होता है। आपको बताया गया था प्लेन तीन टाइप का प्लेन बताया गया था जब थियरी पढ़ाया जा रहा था तो कि तीन यहाँ पर प्लेन होते हैं। तीन प्लेन कौन कौन से होते हैं, एक ऊपर में हॉरिजॉन्टल प्लेन होता है, यहाँ पर राइट साइड का वर्टिकल प्लेन होता है, यहाँ लेफ्ट साइड का वर्टिकल प्लेन होता है। तो अगर आप राइट साइड में हेक्सागोनल पिरामिड का बेस बनाते हैं तो एक्सिस एक्सटेंड लेफ्ट साइड में होगा, और अगर लेफ्ट साइड में यहाँ पर शेप बनाते हैं या फिर बेस बनाते हैं तो राइट साइड में इसका एक्सटेंड होगा। ये मैं पहले भी बताया हूँ, लेकिन फिर भी बहुत लोग कुछ जब क्वेश्चन बनाकर भेजते हैं तो कुछ गलत भेज देते हैं मुझे, तो इसीलिए कन्फ्यूज़न होता है। और एग्जाम में भी देखता हूँ बहुत लोग गलत वहाँ पर एरर लाते हैं, बहुत लोग गलती करते हैं, और लेफ्ट साइड में है तो लेफ्ट साइड में एक्सटेंड कर देते हैं, राइट साइड है तो राइट साइड में एक्सटेंड कर देते हैं, जिससे उनका क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को बनाने के लिए। बोला Isometric view of hexagon बनाना है, हेक्सागोनल पिरामिड बनाना है जिसका एक्सिस हॉरिजॉन्टल है। एक्सिस हॉरिजॉन्टल है इसका मतलब बेस वहाँ पर वर्टिकल पोजीशन में हो जाएगा। तो सबसे पहले लेफ्ट साइड यहाँ पर साइड में एक हेक्सागोन बना लेते हैं। आप हेक्सागोन वर्टिकल एजेस के साथ भी बना सकते हैं, हॉरिजॉन्टल एजेस के साथ भी बना सकते हैं। क्वेश्चन में बोलता नहीं है, इन सब क्वेश्चन में नहीं बोलता है कि आपको कैसे बनाना है, आपको अपने से कोई भी जो पसंद हो आप लेकर बना सकते हैं। यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको। यहाँ पर मैं यहाँ पर वर्टिकल एजेस के साथ बनाया हूँ, अगर आप चाहें तो इस हेक्सागोन को टर्न करके हॉरिजॉन्टल एजेस के साथ भी बना सकते हैं। अब इसे एक रेक्टेंगुलर बॉक्स में कन्वर्ट कर लेते हैं। इसका नेमिंग कर लेते हैं। नेमिंग क्या है, 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 5 है और 6 है। इसको रेक्टेंगुलर बॉक्स में कन्वर्ट कर लिए। यहाँ पर 1 6 को लेफ्ट साइड राइट साइड कर दिए, 5 को ऊपर की तरफ कर दिए, 4 को डाउनवर्ड कर दिए और 3 को लेफ्ट साइड राइटवर्ड और फिर 1 को अपवर्ड और 2 को डाउनवर्ड। नेमिंग कर लो आप यहाँ पर 1 A B C और D। अब यहाँ पर एक्सिस हॉरिजॉन्टल है तो बेस जो होगा वो वर्टिकल होगा। वर्टिकल पोजीशन में हमने कैसे स्टार्ट करना होता है, एक हॉरिजॉन्टल प्लेन लेते हैं, एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेते हैं, फिर क्या करते हैं एक पॉइंट यहाँ पर फिक्स कर देते हैं, वहाँ से 30 डिग्री राइटवर्ड और 90 डिग्री अपवर्ड लेते हैं। पॉइंट यहाँ पर ए मैंने माना यहाँ पर ए हो गया है। अब फर्स्ट फिगर से ए बी का लेंथ लेना है और राइट वाले पे कट कर लेना है। मानते हैं यहाँ पर हमारा ए बी आ रहा है और ए डी मानते हैं यहाँ पर आ रहा है। अब हम लोग को सी पॉइंट निकालना है। ये सब सारा कुछ पढ़ा दिया गया है, आप पहले से जो वीडियो अपलोडेड है आप देख सकते हैं वहाँ पर। अब सी पॉइंट निकालना है। सी पॉइंट निकालने के लिए हम लोग ए बी लाइन के पैरेलल जाएंगे, ए बी लाइन के पैरेलल जाना है। उसके बाद ए डी लाइन के पैरेलल बी पॉइंट पर रखते हुए स्केल की हेल्प से हम लोग को एक वर्टिकल लाइन जाना है, जहाँ पर ये कट होगा वही हमारा सी पॉइंट आ जाएगा। आप लेंथ कट कर भी कर सकते हैं, कंपास में लेंथ कट करके सी पॉइंट निकाल सकते हैं, वैसे भी आप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ईजी है, हमारे पास मिनी ड्राफ्टर रहता है तो हम पैरेलल लाइन मेथड से हम लोग काम कर लेते हैं।
इसके बाद क्या करना होता है, अब हम लोग को हेक्सागोन इस रोम्बस पे लाना होता है। इस रोम्बस पर किस एज पर कौन सा पॉइंट है वो हमने देखना होता है। AB पर हमारा 3 है और 3 हमारा यहाँ फर्स्ट फिगर में देखेंगे AB पर 3 है, तो ए से 3 का डिस्टेंस कट कर लेंगे और 3 यहाँ पर मार्क कर लेंगे, ये हमारा 3 पॉइंट हो गया। उस तरह से DA पर हमारा 1 है, 1 यहाँ पर आ जाएगा, कंपास में लेंगे, 1 का डिस्टेंस 1 कट कर लेंगे, 2 का डिस्टेंस लेंगे, 2 कट कर लेंगे, तो थोड़ा सा नीचे हो गया, इसको फिर से थोड़ा सा ऊपर होगा, 2 यहाँ पर आएगा, जितना भी लेंथ आ रहा है वहाँ पर कट हो जाएगा। उसी तरह से 4 यहाँ पर हो जाएगा और 5 यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ पर 4 लिख देते हैं, यहाँ 5 और ऊपर में हो जाएगा 6। फर्स्ट फिगर से हम लोग को लेंथ कंपास में लेते जाना है और सेकंड फिगर पर फर्स्ट फिगर में जिस लाइन पर है उस लाइन पर हम लोग को वो पॉइंट मार्क करते जाना है। ये सब हम लोग अब हमारा लास्ट आइसोमेट्रिक चल रहा है, ये सब हम लोग पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं। जिनका भी ये सब टॉपिक छूटा हुआ है वो पहले से का वीडियो सीरियली देख लें, उनको सारा कुछ समझ में आ जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, 1 से 2 को मिला दिए, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, 5 से 6, 6 से 1। ये हमारा हेक्सागोन कंप्लीट हो गया है। जब हेक्सागोन एक्सिस यहाँ पर हॉरिजॉन्टल हो गया था तो हेक्सागोन यहाँ पर वर्टिकल पोजीशन पर आ गया। ये हमारा हेक्सागोन कंप्लीट हो गया है। अब हम लोगों को पिरामिड है तो इसका एपेक्स निकालने के लिए हम लोगों को हेक्सागोन का सेंटर निकालना पड़ेगा। सेंटर निकालने के लिए क्या करते हैं हम लोग, जो रोम्बस था रोम्बस का डायगोनल को आपस में मिला लेते हैं, हमारा सेंटर निकल जाता है। क्या करेंगे, ए से सी को मिला लेना है, यहाँ ए से सी को हमने मिलाया और डी को यहाँ से बी से मिला दिया, जहाँ पर ये कट हुआ वही हमारा सेंटर हो गया है। सेंटर हमारा यही पॉइंट है। अब क्या करना है हम लोगों को, सेंटर को पीछे की तरफ एक्सटेंड करके एक्सिस लाइन बनाना है। तो बताया गया है जब भी बेस हमारा वर्टिकल हो जाएगा तो सेंटर को पीछे की तरफ एक्सटेंड करने से पहले हम लोग 30 डिग्री लेफ्ट वार्ड एक लाइन बनाते हैं। यहाँ पर हमारा बेस राइट वार्ड में राइट वाले प्लेन पे बना है तो लेफ्ट में हम लोग एक 30 डिग्री का लाइन हॉरिजॉन्टल से बनाएंगे। यहाँ से इसी लाइन के पैरेलल हम लोग एक्सिस को एक्सटेंड करते हैं, या फिर अगर आपके पास मिनी ड्राफ्टर है तो मिनी ड्राफ्टर के हेल्प से डायरेक्टली एक्सिस वाले पॉइंट पर रखकर 30 डिग्री एंगल हॉरिजॉन्टल से बनाकर आप पीछे की तरफ एक्सटेंड कर देते हैं, कर सकते हैं। आपको जैसा अच्छा लग रहा है वैसा कर सकते हैं। यहाँ पर मैं समझाने के लिए एक रेफरेंस लाइन यहाँ बना दे रहा हूँ। ये काफ़ी लाइट बनाना आप, या बाद में ज़रूरत हुआ तो आप इसको रब भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर इसके पैरेलल एक एक्सिस लाइन बनाना होगा। इसको फिर से स्टार्ट करते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, इसके पैरेलल एक्सिस हमने बनाना है। इसका हाइट जो भी है, हाइट यहाँ पर आया मान लेते हैं, ये हमारा 55 पर ये रुक गया, ये हमारा ओ पॉइंट आ गया। हमने एपेक्स निकाल लिया है। एपेक्स का हाइट बेस से 55 है। 55 हम लोग एक्सिस के पीछे की तरफ, एक्सिस जहाँ पर सेंटर आया था हेक्सागोन का वहाँ से पीछे जाएंगे और 55 जहाँ पर आएगा वहाँ पर रोक लेंगे। अब देखना है कि इसको मिलाना है कौन कौन सा पॉइंट से मिलेगा। 2 से ओ मिला लेंगे, 2 से ओ मिला लेते हैं। उसके बाद 3 है तो फिर से एक बार थोड़ा सा कर्व लग रहा है, फिर से एक बार मिला लेते हैं स्ट्रेट लाइन से। उसके बाद 3 हमारा कहाँ आ रहा है, 3 हमारा इसी के आसपास से पार हो रहा है यहाँ पर फ़िलहाल मेरा, आप इसको देख सकते हैं। थोड़ा सा अंदर से स्टार्ट करते हैं, यहाँ से यहाँ जाने वाला है, ठीक है। O से 4, O से 4 हमारा एक्सिस के आसपास से ही जाने वाला है, एक्सिस के आसपास से O से 4 जाएगा। O से 1 यहाँ देख लेते हैं, O से 6, O से 5 हमारा 6 थोड़ा सा अंदर चला गया है, इसको फिर से लेते हैं। O से 6, O से 5। अब देखने वाले हैं कौन कौन सा डार्क होने वाला है। तो जब भी बताया गया है कि एक्सिस हॉरिजॉन्टल हो और बेस वर्टिकल हो तो बेस हमेशा डार्क होगा। बेस हमारे साइड है, बेस का हर एक एज, बेस एज हम लोगों को दिख रहा है, अपने साइड ही है वो, तो वो हमेशा डार्क होने वाला है। तो इसको डार्क कर लेते हैं, डार्क कर लेते हैं इसको। 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, 5 से 6 और 6 से 1। इसके बाद देखना है कौन सा दिखने वाला है पॉइंट, तो देखेंगे हम लोग कौन सा दिख रहा है। बाहर का पॉइंट है O से 6, O से 6 हमने दिखने वाला है, ये बाहर का है जस्ट। फिर देख लेंगे O से 1 भी हमारे साइड है, O से 1 दिखने वाला है, O से 1 दिख रहा है यहाँ पर। O से 2 भी दिखेगा यहाँ पर, वो भी अपने साइड है। फिर से इसको ड्रॉ करते हैं। ये सब बेस का एज जो था वो अपने साइड था। अब बाकी जो बेस का एज है वो 3 पॉइंट के पीछे है और 3 का भी लाइन हम लोग देख रहे हैं। 3 का O जो लाइन है, ये वाला लाइन जो है, ये लाइन भी हम लोग देख रहे हैं कि वो O2 line से अंदर पड़ रहा है। जब O2 line से अंदर पड़ रहा है तो वो हमारा O2 वाले एज से जो हमारा ये वाला ट्रायंगुलर फेस है, O यहाँ पर O है, यहाँ पर 1 है, यहाँ पर 2 है, इस वाले ट्रायंगुलर फेस से ये हमारा O3 line जो होगा वो हाइड हो जाएगा। इसके वजह से O3 line को हमने डार्क नहीं करना होगा। O5 line भी हमारा O6 और 1 वाले पॉइंट से, इसके वाले ट्रायंगुलर फेस से वो हमारा हाइड हो जाएगा, वो भी हमारा डार्क नहीं होने वाला है। उसी तरह से 4 वाला भी हमें डार्क नहीं होगा, बस जो जितना हमने डार्क किया है वही हमें यहाँ पर डार्क नज़र आने वाला है, उसके अलावा डार्क नहीं दिखेगा। यही हमारा बन गया है Isometric view, ये हमारा डार्क होगा। बाकी इसके अलावा जो भी लाइन है वो हमें लाइट दिखना चाहिए। बस रोम्बस जो बनाए थे हमने स्टार्टिंग में वो रोम्बस रहेगा, बाकी चीज़ों को आप रब कर सकते हो या जो एजेस नहीं दिख रहा है आप उसको डैश डैश से मिला सकते हो और एक्सिस लाइन को डैश डॉट डैश डॉट से बना सकते हो। यहाँ पर एक्सिस लाइन है, इसको आप डैश डॉट डैश डॉट से दिखा सकते हो यहाँ तक, जहाँ तक एक्सिस कंप्लीट आ रहा है। इसका डायमेंशन देख लो, एक्सिस का डायमेंशनिंग आप कर सकते हो। एक्सिस का डायमेंशनिंग आइसोमेट्रिक एक्सिस के पैरेलल है, यहाँ पर 55 दे दो यहाँ पर आप। उसके बाद कौन सा एज हमारा है, 1 2 जो है वो भी पैरेलल है आइसोमेट्रिक एक्सिस के, तो 1 2 का भी हम लोग डायमेंशनिंग 30 कर सकते हैं, सॉरी लेफ्ट साइड करेंगे।
ये हमारा हो गया क्वेश्चन कंप्लीट। आज दो क्वेश्चन हमने पढ़ा, Isometric view पढ़ा, जब हेक्सागोनल हमारा हेक्सागोनल पिरामिड का एक्सिस वर्टिकल हो और हॉरिजॉन्टल हो, ये दोनों हमने कंप्लीट किया। कौन का क्वेश्चन अगले वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे, अगर टाइम मिला तो आज ही इसको अपलोड कर देंगे कौन का भी वीडियो को, अदरवाइज इसको कल कंप्लीट करेंगे। तो रिवीजन के लिए क्वेश्चन जो मैंने कल दिया था वो देख लेते हैं जल्दी। ऑलरेडी वीडियो का लेंथ ज़्यादा हो गया है, रिवीजन के लिए क्वेश्चन जो है वो हम लोग जल्दी कंप्लीट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन मैंने दिया था, when a semi circle is rotated about its diameter the shape generated will be। जब कोई सेमी सर्कल है उसको अगर रोटेट करते हैं, सेमी सर्कल मतलब ऐसा होता है वो, अगर इसको फिक्स करते हुए, इस लाइन को फिक्स करते हुए इस सर्कल को हम लोग अगर रोटेट कर दें ऐसे करके तो क्या बनने वाला है। तो जब भी सेमी सर्कल को हम लोग इस लाइन को फिक्स करते हुए इसको अगर घुमा देते हैं ऐसे करके, तो घुमाने से क्या होता है, वो हम लोग का एक स्फीयर कंप्लीट कर देता है। स्फीयर कैसे कंप्लीट करता है, अगर इसको हम साइड व्यू में देखें, साइड व्यू में हम लोग को ऐसा एक लाइन दिखेगा ऐसे, और यहाँ पर आर्क होगा, लेकिन वो साइड में हम लोग को बस लाइन दिख रहा है। जब इसको रोटेट करेंगे ऐसे करके तो ऐसे करके हम लोग को स्फीयर बन जाएगा कंप्लीटली। तो इसका आंसर, राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया था जो वो देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है a solid having 4 equilateral triangular faces is called. एक सॉलिड है जिसके पास 4 इक्विलेटरल ट्रायंगुलर फेसेस हैं, मतलब उसके पास 4 इक्विलेटरल ट्रायंगुलर फेसेस मतलब वैसा ट्रायंगुलर फेस जिसका सारा साइड बराबर हो और वैसा वैसा चार उसके पास हो, 4 इक्विलेटरल ट्रायंगुलर फेसेस, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग टेट्राहेड्रॉन बोलते हैं। टेट्राहेड्रॉन बोलते हैं। टेट्राहेड्रॉन में क्या होता है कि 4 इक्विलेटरल ट्रायंगुलर फेसेस होता है, वहाँ पर जो फेसेस होते हैं वो सारा इक्वल होता है, इसलिए उसको टेट्राहेड्रॉन बोलते हैं। उसी तरह से अगर ट्रायंगुलर पिरामिड की बात की जाए तो ट्रायंगुलर पिरामिड में एक बेस होगा जो ट्रायंगुलर शेप का होगा और 3 इंक्लाइंड ट्रायंगुलर फेसेस होंगे। ज़रूरी नहीं है उस केस में कि जो ट्रायंगुलर फेसेस होंगे वो इक्वल टू बेस होगा, इसलिए ट्रायंगुलर पिरामिड अलग हो गया और टेट्राहेड्रॉन एक अलग टाइप का एक तरह का ट्रायंगुलर पिरामिड हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर तीनों चारों जो फेसेस हैं यहाँ पर इक्वल है टेट्राहेड्रॉन के केस में, लेकिन ट्रायंगुलर पिरामिड के केस में बेस का साइज जनरली छोटा होता है और बाकी जो रेस्ट 3 फेसेस होते हैं ट्रायंगुलर फेसेस होते हैं उसका साइज जनरली हमेशा बड़ा होता है, तो वो अलग चीज़ हो जाता है और टेट्राहेड्रॉन अलग होता है। टेट्राहेड्रॉन वैसा सॉलिड है जहाँ पर 4 इक्विलेटरल ट्रायंगुलर फेसेस है। हम लोग को बस इतना ही याद रखना है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आता है वैसा सॉलिड जहाँ पर 4 इक्विलेटरल ट्रायंगुलर फेसेस है उसको क्या बोलते हैं, तो उसको हम लोग टेट्राहेड्रॉन बोलते हैं। इसका ऑप्शन राइट डी, राइट आंसर इसका डी था। आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। आज का क्वेश्चन क्या है, the projection of a sphere always be. जो स्फीयर है उसका प्रोजेक्शन क्या होता है वो हमने बताना है, इसका राइट आंसर आपको सेलेक्ट करना है। अगर हम लोग स्फीयर को प्रोजेक्ट करें अपने कॉपी में तो वो कैसा दिखेगा, सिलेंडर के शेप में दिखेगा कि सर्कल दिखेगा, ट्रायंगल दिखेगा या ऑल अबव दिखेगा, वो आपको राइट आंसर इसका कमेंट करना है। आज मैं एक ही क्वेश्चन लिया हूँ, अगर पॉसिबल हुआ, टाइम हुआ तो आप सेकंड वीडियो जब बनाऊँगा, आज अपलोड करूँगा अगर, तो उसमें सेकंड क्वेश्चन को इंक्लूड कर दूंगा, अदरवाइज़ वो फिर कल हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। डेली अगर दो दो क्वेश्चन भी कंप्लीट करते हैं तो हमारा सिलेबस ईजिली कवर हो जाएगा, क्योंकि एग्जाम अभी होने वाला है नहीं, एग्जाम में अभी काफ़ी टाइम है, इसलिए थोड़ा थोड़ा भी अगर हम लोग पढ़ते हैं तो हमारा ईजिली टॉपिक कवर हो जाएगा सारा। तो आज का वीडियो यहीं पर लास्ट करते हैं। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए thank you so much. Video को देखने के बाद लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, जो भी फ्रेंड दूसरे कॉलेज में है उन तक ज़रूर पहुँचाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.